दोस्तों, अगर आप एक whatsapp यूज़र है और डेली whatsapp पर चैट करते हैं अपने किसी खास फ्रेंड के साथ, तो ये video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। इस video में मैं आपको एक ऐसी खुफिया ट्रिक के बारे में बताऊंगा जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। तो यार सबसे पहले video को लाइक कर दो, एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरह की वीडियोज़ देखने के लिए। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है अपने फ़ोन में। इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन की मदद से दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, अपनी पर्सनल चैट पर लॉक लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने किसी खास दोस्त के साथ चैट करते हैं और आप चाहते हैं कोई भी बंदा उसकी चैट को ओपन ना कर पाए, चैट देख ना पाए, तो आप पर्सनल चैट पर लॉक लगा सकते हैं। आप जितनी चाहे चैट पर लॉक लगा सकते हैं। इसी तरह अगर आप किसी 18 प्लस ग्रुप में ज्वाइन है और आप उस पर लॉक लगाना चाहते हैं तो इस तरह से आप ग्रुप पर भी लॉक लगा सकते हैं। तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, एप्लीकेशन को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड सेट कर देना है। पासवर्ड सेट करने के बाद ये एप्लीकेशन ओपन होगा। इसे कुछ परमिशन देना है आपको। अगर आप चाहते हैं यहाँ पर रिकवरी ईमेल ऐड करना, अगर आप पासवर्ड भूल जाए तो वो भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। मैं फिलहाल इसे स्किप कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको एनेबल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को परमिशन दे देना है। एक्सेसिबिलिटी ऐप्स, डाउनलोड ऐप्स में आना है और एप्लीकेशन को परमिशन दे देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको बैक बटन दबाना है तो ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर किसी भी ग्रुप पर लॉक लगाने के लिए या किसी भी पर्सनल चैट, private chat पर लॉक लगाने के लिए आपको प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है तो आपका whatsapp ओपन हो जाएगा। अब जो भी चैट पर आपको लॉक लगाना है उस पर सिर्फ आपको एक बार क्लिक करना है तो वो यहाँ पर ऐड हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इस चैट को यहाँ पर ऐड कर दिया है।
यार तूने इस app के बारे में सुना है?
ये फ्री एप्लीकेशन है तो आपको यहाँ पर एड्स देखने के लिए मिलेगी।
कौन सा? जो मैंने तुझे भेजा है।
तो फिलहाल यहाँ पर ऐड को हम कट कर देते हैं और यहाँ पर डाल देते हैं अपना पासवर्ड। ठीक है, यहाँ पर मैंने इस चैट को लॉक लगा दिया है। अब आ जाते हैं बैक। मैं आपको whatsapp ओपन करके दिखाता हूँ तो आप देखेंगे इस चैट पर लॉक लग चुका है। तो यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल देता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर ये अनलॉक हो चुका है। यहाँ पर अगर मैं किसी और चैट को ओपन करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर दूसरी चैट ओपन हो रही है, लेकिन जिस पर मैंने लॉक लगाया है वो ओपन नहीं हो रहा है, यहाँ पर लॉक मांग रहा है। इस पर दोस्तों फिंगरप्रिंट भी आप ऐड कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट लॉक भी आप लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी पर्सनल चैट पर लॉक लगा सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर और ग्रुप या कोई पर्सनल चैट ऐड करना है तो इसी तरह से आप ऐड कर सकते हैं। आपको अगर इसे अनलॉक करना है तो अनलॉक भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर लॉक के आइकॉन के सामने एक बार क्लिक करना है तो ये अनलॉक हो जाएगा। अब आप चैट को ओपन करेंगे तो चैट बिना लॉक के ओपन होगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये एप्लीकेशन काम करती है। अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस video को लाइक ज़रूर कीजिए, whatsapp Facebook पर शेयर कर दीजिए और एक कमेंट करके बताइए ये video आपको कैसा लगा। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगली video में। Thank you.